यहाँ पर एक मैट्रिक्स हमें P दे रखी है जिसका ऑर्डर n बाई एन है और यहाँ पर एक कंडीशन दे रखी है P square equals to P, और ये जो कंडीशन होती है ये idempotent matrix की होती है। और अगर P इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि lambda square equals to lambda, और यहाँ से हमारे पास लैम्डा की दो वैल्यू आ जाती हैं ज़ीरो और वन, ज़ीरो और वन, यानी कि ज़ीरो और वन इसकी eigenvalue होगी, यानी कि ऑप्शन बी आपका ट्रू हो जाता है। लेकिन हम तो फॉल्स स्टेटमेंट को सीख कर रहे हैं तो ये हमारे लिए डिजायर्ड नहीं है, इसलिए मैंने इसको क्रॉस कर दिया। अब आपसे पूछा गया है कि पी transpose आइडेम्पोटेंट होगा, यहाँ पर पी जो है आइडेम्पोटेंट है और दे रखा है P square equals to P, इसका मतलब हुआ P dot P equals to P, दोनों साइड transpose ले लीजिए तो यह हो जाएगा P dot P transpose equal to P transpose, और यहाँ से transpose ऑफ ए बी क्या होता है, transpose of A B equals to B transpose A transpose, यानी कि रिवर्स ऑर्डर में होता है। ये हो जाएगा पी transpose पी transpose, इसका मतलब हुआ पी transpose स्क्वायर, इसका मतलब हुआ कि पी transpose भी आपकी एक आइडेम्पोटेंट idempotent matrix होगी, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट भी आपका ट्रू है, इसलिए ये भी हमारे लिए फॉल्स है। The non diagonal entries of P can be zero, तो आप जानते हैं I square equals to I होता है, यानी कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपका आइडेम्पोटेंट होता ही है, तो यहाँ पर उसके जो नॉन डायगोनल एलिमेंट्स हैं वो जीरो हो सकते हैं, यानी कि ये बात भी सही है। और दूसरा अगर एग्जांपल आपको कंसीडर करना है तो जीरो वन जीरो वन, अगर आपको आप इस मैट्रिक्स को पी कंसीडर करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे P square equals to P आ जाएगा, और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर non diagonal element zero possible है, तो ये भी हमारे लिए फॉल्स हो जाएगी क्योंकि ट्रू स्टेटमेंट है। There are infinite number of n by n non singular matrices that are idempotent, क्योंकि तीन ऑप्शन डिस्कार्ड हो गए हैं तो बचा हुआ ऑप्शन ही आपके लिए ट्रू होगा। और इसको अगर आप वेरीफाई करना चाहते हैं, यानी, यानी कि थियरी से अगर इसको जस्टिफाई करना चाहते हैं तो हमें पता है कि eigenvalues जो हैं idempotent matrix की वो ज़ीरो और वन है, और अगर इनको मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपको मिलेगा ज़ीरो, यानी कि जो idempotent matrix होती हैं वो नॉन सिंगुलर होती हैं, सॉरी सिंगुलर होती हैं क्योंकि उनका डिटर्मिनेंट ज़ीरो होता है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन गलत है, इसका मतलब यही हमारे लिए ट्रू है।